तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं one and only Avenue Supermarts यानी कि dmart के बारे में। और आज के दिन dmart के क्वार्टर फोर के नंबर्स अनाउंस हो चुके हैं, जिसका हम सभी को बेसब्री से इंतजार रहता है। तो इस वीडियो में हम डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं Q4 के नंबर्स का, हर मैट्रिक पे चेक करेंगे किस प्रकार का परफॉर्मेंस रहा है dmart का, और यहाँ पर नंबर्स अच्छे हैं, खराब हैं, एवरेज हैं, उसके हिसाब से किस प्रकार का मूवमेंट रह सकता है dmart के स्टॉक में, उसको हम टेक्निकल चार्ट पे समझने की कोशिश करेंगे। क्या हमको अभी इसमें बाइंग करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए या फिर अभी सेल कर देना चाहिए अगर स्टॉक में और गिरावट होती है तो क्या यहाँ पर सपोर्ट लेवल है, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और अगर आप इसमें देखिए ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं या फिर फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आपकी यहाँ पर क्या रणनीति होनी चाहिए, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से कुछ ऐसी चीज़ें आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ जो आपके लिए यहाँ पर दोस्तों काफ़ी ज़रूरी है जानना एज ए निवेशक। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा, बिना स्किप करे पूरा ज़रूर देखिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। तो चलिए नंबर्स की तरफ हम चलते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं, देखिए रेवेन्यू की स्टैंड अलोन अगर हम रेवेन्यू देखते हैं कंपनी का तो वो ईयर ऑन ईयर 17.8% से हमको ग्रो होता हुआ देखने को मिला है, जो कि यहाँ पर एक अच्छी ग्रोथ है। एबिटा की बात करें तो 20.3% तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट अच्छा ग्रो हुआ है, लेकिन यहाँ पर अगर हम प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो 7.2% की हमको यहाँ पर एक, एक आप कह सकते हैं कि नॉर्मल ग्रोथ देखने को मिली है। अब बिलो नॉर्मल आप कह सकते हैं, क्योंकि जब dmart की हम बात करते हैं तो प्रीमियम वैल्यूएशन पे ही कंपनी ट्रेड करती है और हमेशा से एक्सपेक्टेशन रहती है dmart के साथ कि यार इसकी ईपीएस तो कम से कम 20% से ग्रो होती हुई हमको देखने को मिलेगी साल दर साल, क्योंकि रिटेल सेक्टर की बात करते हैं दोस्तों बहुत ज़्यादा ग्रोथ हमको इंडिया जैसी डेमोग्राफी में आती हुई देखने को मिलेगी। dmart के स्टोर में हम जाते हैं तो देखिए वहाँ पर पैर रखने की जगह नहीं होती, इतनी भीड़ रहती है, किसी भी स्टोर पर आप चले जाइए। तो यहाँ पर जो 7.2% ग्रोथ है मेरे हिसाब से यहाँ पर अच्छी ग्रोथ नहीं है और इसकी वजह से हो सकता है स्टॉक में एक प्रेशर हमको देखने को मिल जाए। लेकिन दोस्तों एक बात हमको ये भी समझनी पड़ेगी कि क्वार्टर फोर नॉर्मली यहाँ पर वीक क्वार्टर रहता है dmart के लिए और क्वार्टर थ्री यहाँ पर स्ट्रॉन्ग क्वार्टर रहता है dmart के लिए। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँ तो देखिए dmart की अगर हम क्वार्टर, अ, जो है रिजल्ट्स पे चलते हैं, हिस्ट्री अगर हम देखें तो 2019 की मैं बात करता हूँ दिसंबर की, यानी कि क्वार्टर फोर की, तो देखिए क्वार्टर फोर आपको यहाँ पर, अ, बेसिकली अच्छा देखने को मिलता है, ठीक है, सॉरी, अ, मैं क्वार्टर थ्री की बात कर रहा हूँ। क्वार्टर थ्री यहाँ पर स्ट्रॉन्ग देखने को मिलता है और क्वार्टर फोर उसके मुकाबले थोड़ा सा कमजोर देखने को मिलता है। दिसंबर 2020 में भी आप यही पैटर्न देखने को मिलेगा आपको। क्वार्टर फोर जो है थ्री यहाँ पर स्ट्रॉन्ग था, क्वार्टर फोर कमजोर है। दिसंबर 2021 में क्वार्टर थ्री स्ट्रॉन्ग है, क्वार्टर फोर यहाँ पर वीक नजर आता है। उसके पीछे रीजन है, देखिए क्वार्टर थ्री एक ऐसा सीजन है जहाँ पर हमको काफी सारे फेस्टिवल देखने को मिलते हैं, एक हॉलीडे सीजन रहता है, एक आ, आप कह सकते हैं कि ईयर एंडिंग जो है वहाँ पर हमको देखने को मिलती है, राखी वगैरह सारी चीज़ें उस टाइम पे हमको आती हुई देखने को मिलती है, ठीक है, नवरात्रि वगैरह हो गया। तो यहाँ पर जो फूड एंड ग्रोसरी सेगमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर डिमांड पिकअप होती है और फूड एंड ग्रोसरी सेगमेंट में dmart का जो जो सेगमेंट रेवेन्यू है वो अराउंड 60% के आसपास है, I think 55 to 60% के आसपास है, जिसमें अच्छी पकड़ है dmart की, एक यहाँ पर मार्केट लीडर है आप कह सकते हैं कि रिटेल सेगमेंट में।
तो यहाँ पर डिमांड काफ़ी ज़्यादा होती है क्यू थ्री में, तो यहाँ पर क्यू फोर में थोड़ी सी डिमांड स्लो डाउन रहती है, ठीक है, उसकी वजह से आपको यहाँ पर नंबर्स कमज़ोर देखने को मिलते हैं। उसकी वजह से थोड़ी सी क्वार्टर फोर में प्रॉफिटेबिलिटी भी हिट होती हुई देखने को मिलती है as compare to quarter three. आप यहाँ पर कंपेयर कर सकते हैं क्वार्टर थ्री और क्वार्टर फोर को। तो ये भी एक रीज़न है कि थोड़ी सी यहाँ पर हमको स्लो ग्रोथ आती हुई देखने को मिली है। लेकिन ये दोस्तों एक जस्ट आप कह सकते हैं कि जिस प्रकार के वैल्यूएशन पे कंपनी ट्रेड करती है तो ये जस्टिफाइड नहीं है, और इसी वजह से मैं आपसे कई टाइम से कह रहा हूँ कि यहाँ पर एक प्रेशर देखने को मिल सकता है, क्योंकि dmart में बहुत ज़्यादा रनअप हो गया था, एक अनयूजुअल रनअप हो गया था, और ऊपर से इन्फ्लेशन और है, तो आप कह सकते हैं कि इन्फ्लेशन की वजह से इनके थोड़े से हमको, अ, जो है प्रॉफिटेबिलिटी में भी ग्रोथ जो है डिक्लाइन देखने को मिला है। मार्जिन्स की बात करते हैं तो मार्जिन्स कंपनी ने मेंटेन करके रखे हैं, तो यहाँ पर मेरे ख्याल से ज़्यादा प्रेशर नहीं है मार्जिन्स में, नौ परसेंट के मार्जिन देखने को मिल रहा है। और सिक्वेंशियल बेसिस पे हमेशा से ये ट्रेंड रहा है कि क्वार्टर थ्री के मुकाबले क्वार्टर फोर का मार्जिन एक परसेंट या दो परसेंट कम ही रहता है। तो मेरे ख्याल से मार्जिन यहाँ पर सही मेंटेन किए हैं। लेकिन ओवरऑल बात करें, मेरे हिसाब से मेरा पर्सनल व्यू है डिसेंट नंबर है, ना ही ज़्यादा खराब है ना ही बहुत अच्छे नंबर हैं। लेकिन जिस तरीके का मार्केट है अभी दोस्तों, एक बेयर फेज में मार्केट चल रहा है, तो अच्छी अच्छी कंपनियों के जो नंबर्स हैं वो अच्छे आ रहे हैं, फिर भी पिटाई होती हुई देखने को मिल रही है। तो मेरे ख्याल से यहाँ पर dmart की पिटाई होती हुई देखने को मिल सकती है, उसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, क्योंकि जब मार्केट में इस तरीके का माहौल होता है तो अच्छे नंबर्स भी बहुत पिटते हैं और जो डिसेंट नंबर हैं वो तो काफ़ी ज़्यादा पिटते हुए नजर आएंगे, और बैड रिजल्ट तो लोअर सर्किट की तरफ जाते हैं। तो लेट्स सी मंडे के दिन कितनी गिरावट हमको देखने को मिल सकती है। और मार्केट सुप्रीम है, देखते हैं मार्केट इसको किस तरीके से रिएक्ट करता है। ईपीएस की ग्रोथ भी आप देख सकते हैं थोड़ी बहुत ही हमको देखने को मिली है, ऑलमोस्ट सेवन परसेंट के आसपास ही है। स्टोर्स एडिशन की बात करें तो 21 स्टोर्स यहाँ पर ऐड किए हैं क्यू फोर में, और ओवरऑल फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो 50 स्टोर्स यहाँ पर ऐड किए हैं। तो ये हो गया दोस्तों ब्रॉडर लेवल पे अगर हम नंबर्स की बात करें तो dmart के तो ओवरऑल डिसेंट नंबर है, लेकिन मार्केट जिस तरीके का है डिसेंट नंबर्स की पिटाई होती हुई देखने को मिल सकती है। अब एक इंपॉर्टेंट मैट्रिक है दोस्तों, किसी भी रिटेल सेगमेंट को अगर आप पढ़ते हैं तो ये मैट्रिक हमको देखना जरूरी है, वो है दोस्तों यहाँ पर लाइक फॉर लाइक ग्रोथ, यानी कि सेम स्टोर सेल्स ग्रोथ के नाम से भी आप इसको जानते हैं। इसका मतलब होता है कि बेसिकली लास्ट 24 मंथ में जो उन्होंने स्टोर ओपन किए हैं, जो यहाँ पर कमेंट्स हो चुके हैं, जिसमें, अ, जो है, अ, बेसिकली कस्टमर आ रहे हैं, जा रहे हैं, सामान खरीद रहे हैं, लास्ट 24 मंथ में कितनी ग्रोथ आई है। तो आप देख सकते हैं कि एफ आई ट्वेंटी वन से एफ आई ट्वेंटी टू का जो डेटा है उसमें काफ़ी अच्छी खासी ग्रोथ हमको देखने को मिली है। तो एल एफ एल ग्रोथ यहाँ पर, अ, ठीक है, और इसमें एक रीज़न ये है कि काफ़ी लो बेस इफेक्ट था एफ आई ट्वेंटी वन में because of, uh, Covid. Low base effect की वजह से भी हमको इतना यहाँ पर एक जंप देखने को मिला है। बाकी कॉन कॉल में पता चलेगा दोस्तों यहाँ पर क्या इसकी बारीकियाँ हैं, सिक्वेंशियल और लास्ट 12 महीने की जो ग्रोथ है, एल एफ एल ग्रोथ कितनी है देखने को मिलती है, वो तो कॉन कॉल में पता चलेगा। कॉन कॉल की मैं ट्रांसक्रिप्ट पढ़ूंगा जब आपके साथ दोस्तों, बाकी की अपडेट शेयर मैं डेफिनेटली आपके साथ यहाँ पर करने वाला हूँ। तो ये होगी दोस्तों एल एफ एल ग्रोथ। तो यहाँ पर अगर हम बेस इफेक्ट को लेके चलें तो उसके हिसाब से तो अच्छी है, लेकिन, अ, मेरे ख्याल से एवरेज यहाँ पर जो है एल एफ एल ग्रोथ हमको देखने को मिले। नेविल नोरोना जो कि एम डी सी ओ, उन्होंने भी यहाँ पर बोला है कि सेटिस्फैक्ट्री हमको यहाँ पर एल एफ एल ग्रोथ देखने को मिली है। चलिए मैं आपको उनका स्टेटमेंट भी दिखा देता हूँ यहाँ पर क्या बोला है उन्होंने। तो आप देखिए यहाँ पर उन्होंने बोला है कि सेटिस्फैक्ट्री हमको ग्रोथ देखने को मिली है। यहाँ पर देखिए उन्होंने बोला है कि मार्च 2021 में 2021 के मुकाबले सेटिस्फैक्ट्री एलएफएल ग्रोथ देखने को मिली है। तो सेटिस्फैक्ट्री वर्ड यहाँ पर इस माहौल में अच्छा नहीं है। यहाँ पर या तो ब्रिलियंट होता या एक्सेलेंट होता तो चलिए मान लेते, लेकिन देखिए बेयर मार्केट में सेटिस्फैक्ट्री से काम नहीं चलेगा, यहाँ पर अच्छे नंबर्स आना ज़रूरी है। हालांकि इन्फ्लेशन का भी दोस्तों जो है यहाँ पर प्रेशर रहा है, इम्पैक्ट रहा है। इन्फ्लेशन के टाइम पे जो डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग होती है वो कम हो जाती है जो है कंज्यूमर्स की, ठीक है, लोगों की डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग कम हो जाती है, तो उसकी वजह से भी थोड़ा सा मुझे लग रहा है इंपैक्ट है। लेकिन सेटिस्फैक्ट्री वर्ड यहाँ पर at this point of time, at this juncture of market यहाँ पर एक तरह से नेगेटिव ही आप कंसिडर कर सकते हैं। तो लेट्स सी बाकी कॉन कॉल में यहाँ पर क्या चीज़ें निकल के सामने आती है। चलिए और मैट्रिक पे यहाँ पर देखते हैं किस प्रकार की ग्रोथ रही है। तो यहाँ पर आ, बात करेंगे नेट कैश फ्लो की। तो कैश फ्लो की बात करें तो लगातार अप ट्रेंड में हमको company cash flow, positive cash flow generate करती हुई देखने को मिल रही है। तो net cash flow from operations again यहाँ पर इस फाइनेंशियल ईयर में हमको पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है और कोई भी कंपनी के पास पॉजिटिव कैश फ्लो होता है तो वो लॉन्ग टर्म में अच्छा करती है और उसके पास अगर यहाँ पर उसको कोई कॉम्पिटिटिव एडवांटेज हो, यहाँ पर आप कह सकते हैं कि मार्केट कैप्चर कर रखा हो, तो वैसी कंपनीज अच्छा ग्रो करती हैं। ये हमने हिस्ट्री में भी काफ़ी देखा है। अच्छे कैश फ्लो जो company positive cash flow generate करती है वो उनकी ग्रोथ के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। सस्टेनेबल ग्रोथ वहाँ पर हमको देखने को मिलती है, क्योंकि जब डेट नहीं होता किसी कंपनी पर और पॉजिटिव कैश फ्लो जनरेट करती है तो वो एक इकोनॉमिक स्लो डाउन में वो कंपनी सस्टेन करती है और वहाँ पर उनके पास मार्केट, देखिए मार्केट शेयर गेन करने का काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो dmart यहाँ पर अनऑर्गेनाइज मार्केट को लगातार कैप्चर कर रहा है और अनऑर्गेनाइज मार्केट अभी भी काफ़ी बड़ा है रिटेल में। तो यहाँ पर जो ये dmart जैसी कंपनी है, रिलायंस रिटेल जैसी कंपनी है, मुझे लगता है आराम से आगे आने वाले सालों में ग्रो करेगी, क्योंकि अभी भी पेनिट्रेशन बहुत ही कम है, अंडर पेनिट्रेटेड मार्केट है। अनऑर्गेनाइज सेक्टर जो है बहुत अभी खुला हुआ है, ठीक है, अभी भी छोटी-छोटी किराना की दुकानें हमको देखने को मिलती है और जहाँ पर dmart जैसे बड़े hyper market, super market open हो जाते हैं तो अगल-बगल की दुकानों का जो है दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि उनकी सेल कम हो जाती है, क्योंकि dmart जो है every day low cost, every day low pricing पे काम करता है। इसकी वजह से बहुत ज़बरदस्त हमको हर स्टोर पे भीड़ देखने को मिलती है, ये हम सभी को पता है। बहुत ही ज़बरदस्त फोकस है कंपनी का, जो है बिजनेस मॉडल है, गजब का यहाँ पर मैनेजमेंट है। तो इसीलिए dmart मुझे लगता है लॉन्ग टर्म की एक अच्छी कहानी यहाँ पर बनती हुई नजर आती है। बाकी बात करते हैं inventory turnover ratio. Inventory turnover ratio company का बहुत ही ज़बरदस्त है और यहाँ पर ये इंडस्ट्री लीडर है, क्योंकि इनकी जो रिलेशनशिप है बेसिकली वेंडर सप्लायर के साथ वो काफ़ी अच्छी है। जो चर्न है, जो टर्नओवर है, मतलब जो सामान है इनका शेल्फ पर रखा रहता है वो बहुत जल्दी चर्न होता है, बहुत जल्दी इनका सामान बिक जाता है। तो ये इन्वेंट्री टर्नओवर रेशो लगातार इन्होंने मेंटेन किया है। इनफैक्ट दो फाइनेंशियल ईयर में पिछले इंप्रूव ही हुआ है, तो अगेन ये भी पॉजिटिव हमको देखने को मिलता है। ये हो गई चलिए बात दोस्तों यहाँ पर। अब यहाँ पर हम एक और चीज़ की बात करना हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, वो है दोस्तों।
dmart रेडी के बारे में, क्योंकि dmart के लिए जो एक थ्रेट है वो है दोस्तों ऑनलाइन मार्केट। हमने देखा है इंस्टामार्ट हो गया, ठीक है, रिलायंस जियो मार्ट हो गया, रिलायंस दूसरे जो है बिग बास्केट हो गया, टाटा की बात करें तो बड़े पॉकेट प्लेयर जो ऑनलाइन का मार्केट बहुत लगातार ग्रो होता हुआ जा रहा है। ई कॉमर्स जो है बहुत बड़ा एक सेगमेंट बनने वाला है इंडिया में, बन चुका है और भी बनेगा। तो ऑनलाइन थ्रेट dmart के लिए काफ़ी ज़्यादा है और इसका एक जो यहाँ पर इन्होंने तोड़ निकाला है दोस्तों वो है dmart रेडी। जी हाँ, तो dmart रेडी की बात मैं आपसे कई बार कर चुका हूँ और इस पर मेरा काफ़ी फोकस रहता है कि कितना जल्दी अपने जो एक्सपेंशन कर रहे हैं dmart रेडी का। तो आप देख सकते हैं ई कॉमर्स बिजनेस जो है इनका लगातार एक्सपेंड हो रहा है। अब यहाँ पर बारह सिटीज़ में इनका एक्सपेंशन हो चुका है अक्रॉस कंट्री। सात न्यू सिटीज़ इन्होंने इस साल, इस ईयर में यहाँ पर कमेंस की है, ऑपरेशन कमेंस किया है। भोपाल, इंदौर, कोल्हापुर, नागपुर, सूरत, वडोदरा, वाइजैग, और लगातार एक्सपेंशन कर रहे हैं मुंबई, अहमदाबाद, बेंगलोर, हैदराबाद, पुणे। एक महाराष्ट्र से इन्होंने शुरुआत की थी, अब पूरे देश में ये धीरे धीरे फैल रहे हैं। तो dmart रेडी में भी लगातार ये ग्रो कर रहे हैं और इसको भी इन इसको बड़ा बनाने का फोकस मैनेजमेंट का काफ़ी अच्छा है। तो जैसे जैसे इनका dmart रेडी भी एक्सपेंड होता रहेगा तो मेरे ख्याल से ऑनलाइन प्रेजेंस भी इनके लगातार बढ़ती रहेगी और उसका जो है मेरे को लगता है पॉजिटिव इंपैक्ट आएगा इनकी बैलेंस शीट पे, इनके पी एन एल पे। तो लेट्स सी ये किस तरीके से ग्रो करते हैं और किस प्रकार से ये एग्जीक्यूट कर पाते हैं dmart रेडी को। तो ये होगी दोस्तों बात सारी, हमने नंबर्स की बात कर ली, मैट्रिक्स की बात कर ली, मैनेजमेंट ने यहाँ पर क्या बोला है, एल एफ एल ग्रोथ किस तरीके से आई है। अब यहाँ पर हमारे लिए बात करना ज़रूरी है कि आगे यहाँ पर किस तरीके से dmart में हमको हमारी स्ट्रेटेजी फॉलो करनी चाहिए। तो देखिए सेवन परसेंट की अगर प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ है तो अगेन थोड़ा सा कमज़ोर है, तो इसकी वजह से स्टॉक में पिटाई होती हुई हमको देखने को मिल सकती है और पिटाई हो सकती है, हालांकि ऑलरेडी काफ़ी पिटाई हो रही है। एक तो अभी लेटेस्ट रीज़न की अगर बात करें तो यहाँ पर एक्सिस Mutual fund का दोस्तों जो है एक हमको ये इशू देखने को मिला है, जिसकी वजह से एक रिडेम्पशन प्रेशर जनरेट हो सकता है और करीब करीब साढ़े तीन परसेंट के आसपास स्टेक होल्ड करता है एक्सिस Mutual fund dmart में। तो उसकी वजह से भी यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि एक सेलिंग प्रेशर जनरेट हो रहा है, काफ़ी हैवी वॉल्यूम्स हमको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ से स्टॉक में और करेक्शन हो सकती है क्योंकि नंबर्स मेरे ख्याल से इतने अच्छे नहीं हैं और जिस प्रकार यहाँ पर हाई वैल्यूएशन वाली कंपनीज पिटती हुई नजर आ रही हैं, तो ये स्टॉक आप मान के चलिए यहाँ से आ सकता है। देखिए इसका नेक्स्ट सपोर्ट जो है करीब करीब तीन हज़ार के आसपास है, अगर वहाँ से भी गिरता है तो फिर ये पच्चीस सौ से छब्बीस सौ की रेंज में हमको आता हुआ देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर अगर आता है पच्चीस सौ से छब्बीस सौ की रेंज में तो एक बहुत ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी होगी dmart को एक्यूमुलेट करने की for the long term. Short term headwind ज़रूर हैं, इन्फ्लेशनरी इन्फ्लेशनरी इन्वायरमेंट है, डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग पे काफ़ी इंपैक्ट पड़ सकता है, लेकिन दोस्तों लॉन्ग टर्म की अगर बात करूँ तो यहाँ पर dmart बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है। रिटेल सेक्टर की जैसे मैंने बात करी, अभी भी ऑर्गेनाइज सेक्टर जो है ओनली आई थिंक पंद्रह से बीस परसेंट का ही यहाँ पर मार्केट है, अभी भी अस्सी परसेंट यहाँ पर खुला हुआ है आसमान, और धीरे धीरे ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर को खाते हुए नजर आएंगे, मार्केट शेयर गेन करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि जिस प्रकार का इनका एक मॉडल है, ये मॉडल जो है अभी तो brick and mortar brick and mortar model पे काम कर रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे अपनी ऑनलाइन प्रेजेंस को भी ये बढ़ा रहे हैं dmart रेडी के थ्रू, तो वहाँ से भी मार्केट ये कैप्चर करेंगे।
ब्रिक एंड मोर्टार मॉडल तो यहाँ पर मुझे लगता है कि काफ़ी सस्टेनेबल मॉडल है सुपर मार्केट्स में, हाइपर मार्केट्स में। अगर यहाँ पर एग्जीक्यूशन सही रहता है, मैनेजमेंट यहाँ पर सही से काम करता है, तो यहाँ पर ये जो ऐसी कंपनी है, ये एक ऐसा सेक्टर है जो लगातार ग्रो होता हुआ हमको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर हमको थ्रेट की बात भी करना भी ज़रूरी है, ठीक है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर थ्रेट इसके लिए सबसे बड़ा है वो है रिलायंस रिटेल। और रिलायंस रिटेल की बात करें तो इसका आईपीओ हो सकता है आता हुआ हमको देखने को मिले बाय दिसंबर 2022। रिपोर्ट के अनुसार यहाँ पर मैं आपके साथ ये डेटा शेयर कर रहा हूँ। तो रिलायंस रिटेल अगर लिस्ट होता है तो यहाँ पर जो इसको प्रीमियम मिलते हैं, बेसिकली dmart को एक स्केरसिटी प्रीमियम मिलता है, ठीक है। वो क्यों मिलता है? क्योंकि यहाँ पर अभी रिटेल में यहाँ पर कोई बड़ा प्लेयर है नहीं, ठीक है। यहाँ पर dmart ही है और रिलायंस जो है अभी आया नहीं है, तो रिलायंस आएगा जब हो सकता है इसको पिटा है, इसकी वैल्यूएशन यहाँ पर एडजस्ट होती हुई नजर आए, लेकिन वो बात की बात है। लेकिन at this point of time Reliance retail यहाँ पर एक बहुत बड़ा बिग पॉकेट प्लेयर है, क्योंकि मुकेश अंबानी के पास इतना पैसा है कि वो लगातार एक्विजिशन कर रहे हैं। पिछले कई कोविड के बाद से तो हमने देखा है एक मतलब एक्विजिशन की लाइन लगा दी उन्होंने दोस्तों, हर मतलब हर सेगमेंट में, रिटेल सेगमेंट में उनके इतने एक्विजिशन रहे हैं। इनऑर्गेनिक काफ़ी ज़बरदस्त ग्रोथ है, लेकिन dmart की जो फोकस्ड है वो ऑर्गेनिक ग्रोथ को लेकर है। ऑर्गेनिक ग्रोथ यहाँ पर काफ़ी ज़बरदस्त है, dmart की एक फोकस्ड बिजनेस मॉडल है, तो इसलिए dmart के मेरे पास, मेरे को लगता है दोस्तों यहाँ पर एज है dmart के पास। वैल्यूएशन डेफिनेटली अभी भी ज़्यादा है, लेकिन अगर अच्छे वैल्यूएशन पे कंपनी मिलती है तो हमको जरूर निवेश करना चाहिए। और एक बात हमको दोस्तों यहाँ पर सीखने वाली ये है, चाहे कितनी भी अच्छी कंपनी हो, जितना कितना भी अच्छा बिजनेस मॉडल हो, अगर आप उसके लिए ओवर पे कर रहे हैं, मतलब आप बहुत ज़्यादा पैसा दे रहे हैं, अगर मान लीजिए कश्मीरी कोई एप्पल है, ठीक है, वो पाँच सौ रुपये किलो है, बहुत हाई प्राइसेस हैं, पाँच सौ रुपये किलो मिल रहा है मार्केट में, और कहीं आप हज़ार रुपये दे के आ रहे हैं, तो क्या आप, आप सही काम है? नहीं है, सही नहीं है ना। हज़ार रुपये आप पाँच सौ रुपये की चीज़ के लिए हज़ार रुपये दे रहे हैं, तो ऑब्वियसली आपको वहाँ पर नुकसान होगा, ठीक है। अगर आप उसको स्टोर भी कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर लॉस ही हो जाएगा, क्या पता उसकी प्राइस और गिर जाए, ठीक है। तो डिमांड सप्लाई का गेम है, तो यहाँ पर सब डिमांड काफ़ी ज़्यादा जनरेट हो गई थी dmart में, यहाँ पर एक तरह से इसको आर्टिफिशियल रनअप मिला था, तो अब यहाँ पर सप्लाई वापस से शुरू हो रही है, प्रॉफिट बुक जो है यहाँ पर बुकिंग हो रही है, होती हुई हमको देखने को मिल रही है, वैल्यूएशन एडजस्ट होती हुई देखने को मिल रही है। तो चाहे कितने भी अच्छा बिजनेस मॉडल हो, कभी भी आपको ओवर पे नहीं करना है किसी भी बिजनेस के लिए। अच्छे बिजनेस को अगर आप डिसेंट प्राइस पे खरीदेंगे तो वहाँ पर आपके जो है सक्सेसफुल होने के, आप कह सकते हैं कि डिसेंट मतलब अच्छी सी ए जी आर जनरेट करने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। तो dmart भी एक ऐसा बिजनेस मॉडल है, अगर आप इसको अच्छे प्राइस एंड अच्छे वैल्यूएशन पे खरीदेंगे तो आपको अच्छी खासी ग्रोथ भविष्य में यहाँ पर आती हुई देखने को मिल सकती है। लेकिन यहाँ पर अगर आप खरीदेंगे इसको तो इस लेवल पे फिर कहाँ से आप पैसा कमाएंगे बताइए। अब इस लेवल पे आने पे मुझे पता नहीं कितना टाइम लग जाएगा, और मैंने कई बार यहाँ पर आपको बोला था कि इसमें लमसम मत कीजिए, वेट कीजिए, वेट कीजिए। हालांकि इस लेवल पे हमने थोड़ी बाइंग की आपको सलाह दी थी कि SIP करना चालू कर दीजिए, हालांकि मार्केट गिर गया तो ये और करेक्ट हो गया। हाँ, यहाँ पर कई सारी सिचुएशंस और क्रिएट हो गई, लेकिन यहाँ पर भी हमने कॉशियस एडवाइस दी थी कि यहाँ पर भी वैल्यूएशन ज़्यादा है तो आप बहुत छोटा SIP कीजिए, मौका ज़रूर मिलेगा। और अब दोस्तों मौका यहाँ पर आता हुआ नज़र आ रहा है। हम बात कर रहे थे कॉम्पिटिशन की, तो देखिए डेमोग्राफी जिस प्रकार की है तो dmart यहाँ पर ग्रो होता हुआ नजर आएगा। और मतलब अनऑर्गेनाइज्ड मार्केट इतना बड़ा है कि देखिए अंडर पेनिट्रेटेड मार्केट इतना ज़्यादा है कि यहाँ पर there is enough room to grow, ठीक है। तो यहाँ पर 3 से 4 बड़े प्लेयर्स जो हैं, बिग प्लेयर्स जो हैं, लार्ज नेशनल स्केल पे प्ले करते हुए नजर आ सकते हैं, अकोमोडेट यहाँ पर मेरे ख्याल से कर सकते हैं। तो यहाँ पर सब ग्रो होंगे, आराम से ग्रो होंगे, बस वैल्यूएशन यहाँ पर ठंडे हो जाएंगे, लेकिन आराम से मुझे लगता है हाई डबल डिजिट्स में ये कंपनीज ग्रो होती हुई नजर आएगी। और dmart के जैसे मैंने बोला दोस्तों, फोकस जो है बहुत ही ज़बरदस्त है, specially food and beverage segment में, फूड एंड ग्रोसरी सेगमेंट में अगर मैं बात करूं तो इसका रेवेन्यू आप देख सकते हैं कितना है, 57% के आसपास जो है रेवेन्यू यहाँ से जनरेट करता है। और रिटेल कैटेगरी में जो मेन आप कह सकते हैं कि कंजम्पशन है वो यहाँ पर food and beverages and and जो ये फूड कैटेगरी है, एफएमसीजी कैटेगरी है, dairy staples, food and beverages, confectionery, ठीक है, कुकिंग ऑयल, प्रोसेस फूड, इसी का यहाँ पर ज़्यादा कंजम्पशन होता है। हम जो है ज़्यादातर dmart में क्यों जाते हैं, ये ग्रॉसरी खरीदने, स्टेपल्स खरीदने, ठीक है, बेवरेजेस खरीदने ही तो जाते हैं, ठीक है, यही खरीदने जाते हैं और इसी का कंजम्पशन ज़्यादा है इंडिया जैसी डेमोग्राफी में, तो इसका फोकस अच्छा है। हालांकि रिलायंस रिटेल की बात करें तो रिलायंस रिटेल का दोस्तों ये जो है सेगमेंट कमज़ोर है और ये जो ये जो सेगमेंट है इसकी ग्रोथ ज़्यादा है इंडिया में, तो रिलायंस मुझे लगता है वहाँ पर कमज़ोर है, तो इसलिए dmart के पास एक यहाँ पर एज बनता हुआ नज़र आ जाता है। dmart के पास काफ़ी सारे एज हैं, देखिए एवरीडे लो कॉस्ट है, एवरीडे लो प्राइस है, ये तो हमको पता ही है। वेंडर रिलेशनशिप जो है वेंडर सप्लायर के साथ वो तो बहुत ही ज़बरदस्त है। क्लस्टर बेस्ड एक्सपेंशन अप्रोच है इसकी, मतलब कि लगातार अगर हम यहाँ पर बात करें तो देखिए कितने स्टोर्स इन्होंने ओपन कर लिए हैं। अगर हम देखें, देखिए स्टोर वाइज एडिशन में भी आपको मैं दिखा देता हूँ, तो देखिए 2017 से देखिए लगातार स्टोर्स एडिशन कर रहे हैं और एफ आई ट्वेंटी टू में 50 स्टोर इन्होंने और ऐड किए हैं, दो सौ चौरासी यहाँ पर स्टोर अब हो चुके हैं। तो cluster based expansion approach follow करते हैं, मतलब कि अपनी पेनिट्रेशन को लगातार ये डीपन करते हैं, मतलब कि ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एरियाज में और भी ज़्यादा स्टोर ओपन करते हैं। जैसे मान लीजिए आप किसी लोकेलिटी में रहते हैं तो उसके ही 10 किलोमीटर 15 किलोमीटर में ये एक और स्टोर ओपन कर देंगे और उस पूरे एरिया की बात करें तो यहाँ पर वो कैप्चर कर लेंगे मार्केट शेयर। जो अनऑर्गेनाइज मार्केट है उसका सारा जो, जो भीड़ है वो हमको dmart में जाती हुई देखने को मिल सकती है। तो ये भी इसके पास एज है, अपनी पेनिट्रेशन को ये एग्जिस्टिंग एरियाज में और डीपर करते हुए नजर आते हैं। ट्रस्ट एंड ब्रांड लॉयल्टी है कस्टमर के साथ, वो तो ऑलरेडी इनकी बनी हुई है, अच्छा मैनेजमेंट है, उसकी वजह से भी इनको प्रीमियम मिलते हैं। फूड एंड ग्रोसरी सेगमेंट में जैसे मैंने वो बात करी, बहुत ही स्ट्रॉन्ग फुटहोल्ड है इनका dmart का, और इसलिए इनको एक एज यहाँ पर मिलता हुआ नज़र आता है। तो ये होगी दोस्तों बात, सारी चीज़ें हमने यहाँ पर बात कर ली। तो मुझे लगता है लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप यहाँ से ये स्टॉक और गिरता है तो इसका सपोर्ट होगा करीब करीब 3000 के आसपास, उसके बाद ये गिरता है तो 2500 से 2600 की रेंज में अगर ये आ जाता है तो यहाँ पर अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी लॉन्ग टर्म के लिए बाय करने की। अगर आप इसमें आपका नज़रिया अगले पाँच से छः सालों का है तो अगर आप ऊपर इस तरह फंसे हुए हैं तो आप एवरेज कर सकते हैं। अगर आपका दोस्तों नज़रिया शॉर्ट टर्म का है तो मुझे लगता है आपको यहाँ पर वेट करना चाहिए। अभी कोई भी एवरेजिंग आपको यहाँ पर नहीं करनी चाहिए, क्योंकि मार्केट देखिए अभी पिटाई करने के मूड में है, तो यहाँ पर अच्छे नंबर्स की जब यहाँ पर वो रिस्पेक्ट नहीं कर रहा है तो सेटिस्फैक्ट्री नंबर, डिसेंट नंबर के तो बिल्कुल नहीं करेगा। तो यहाँ पर चांसेस हैं और पिटाई हुई हमको होती हुई देखने को मिले। एक बार सस्टेन करने दीजिए, थोड़ा कंसोलिडेट करने दीजिए निचले स्तरों पे, वैल्यूएशन और भी इसके जो है हमको अच्छे होते हुए नजर आएंगे, तो आप यहाँ पर एक्यूमुलेट कर सकते हैं। बाकी लॉन्ग टर्म का नजरिया है तो इस लेवल पे आप SIP करना चालू कर दीजिए। लॉन्ग टर्म मतलब एटलीस्ट दोस्तों मिनिमम तीन से तीन साल का आपका नजरिया होना चाहिए। मेरे ख्याल से तीन साल यहाँ पर लॉन्ग टर्म होता है। तीन साल से नीचे कुछ भी, एक महीना दो महीना नीचे भी मेरे हिसाब से शॉर्ट टर्म होता है, मीडियम टर्म होता है। लॉन्ग टर्म तीन थ्री ईयर्स एंड अबव होता है। तो अगर आपका इतना नजरिया है तो आप SIP यहाँ पर बिल्कुल मत रोकिए, SIP और कीजिए। अगले आने वाले दो से तीन क्वार्टर में मार्केट मुझे लगता है स्टेबल हो जाएगा और जहां पर अच्छी कंपनीज हैं जिनके पास प्राइसिंग पावर है, मोट है, मैनेजमेंट अच्छा है, क्वालिटी फ्रेंचाइज है, सेक्टर ग्रोथ काफ़ी अच्छी है, वो आपको वापस से एक अपवर्ड अपवर्ड मूवमेंट जर्नी जर्नी अपनी स्टार्ट करते हुए वापस से देखने को मिलेंगे। तो इसका फ़ायदा हमको ज़रूर उठाना है और यहाँ से मुझे लगता है स्टॉक और करेक्ट हो सकता है। बाकी वैल्यूएशन की बात करते हैं तो अब 129 का पी इसका आ चुका है। हालांकि इंडस्ट्री ये काफ़ी प्रीमियम पे ट्रेड करती है, लेकिन फूड एंड ग्रोसरी सेगमेंट की अगर मैं बात करता हूं तो इस सेगमेंट में दोस्तों वॉलमार्ट से हम अगर इसको कंपेयर करते हैं तो उसके प्रीमियम जो है वैल्यूएशन काफ़ी नीचे हैं, काफ़ी सस्ते हैं Avenue Supermart की अगर हम बात करें। अब इसको आप ट्रेंड से और बेसिकली यहाँ पर we mart से कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि we mart जो है बेसिकली क्लोथ्स एंड अपैरल्स में है, ट्रेंड भी जो है फूड एंड ग्रोसरी में नहीं है ज़्यादा, तो उसको हम डायरेक्टली कंपेयर नहीं कर सकते। लेकिन अगर आपको इसको कंपेयर करना है तो वॉलमार्ट से कर सकते हैं। लेकिन मेरे ख्याल से अभी वैल्यूएशन यहाँ पर डिसेंट होते हुए नजर आएंगे आगे आने वाले एक दो क्वार्टर में, तो धीरे धीरे इसको आप एक्यूमुलेट कर सकते हैं। मीडियन पीई की बात करें तो पिछले पाँच साल का इसका मीडियन पी 115 का है और अभी चल रहा है 129 पे, तो ऑलमोस्ट उस रेंज में आ चुका है जहां पर आप अपनी एक्यूमुलेशन स्टार्ट करना चालू कर सकते हैं। लमसम अभी भी मत कीजिएगा, मुझे लगता है यहाँ पर और पिटाई होना अभी बाकी है। लेट्स यहाँ पर कितनी पिटाई होती है तो मार्केट ही बताएगा, मार्केट सुप्रीम है। बस हम अज्यूम कर सकते हैं कि यहाँ पर अगर इस रेंज में ये आया 2500 से 2600 की रेंज में, तो यहाँ पर SIP जो हम कर रहे हैं उसको हम यहाँ पर दो से तीन गुना तक बढ़ा सकते हैं। तो ये है दोस्तों पूरा एनालिसिस, मेरा ओपिनियन, मेरा थॉट प्रोसेस। लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छी कंपनी है, मार्केट अंडर पेनिट्रेटेड है। dmart जैसी कंपनी यहाँ पर मुझे लगता है और ग्रो होंगी। रिलायंस रिटेल हो गया, dmart हो गया, यहाँ पर डुओपोली है, जैसे मैंने बोला तीन चार प्लेयर्स यहाँ पर आराम से ग्रो करते हुए नजर आएंगे हाई डबल डिजिट्स में, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो विड तो यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो के थ्रू मेरा यही कहना है कि नंबर्स अच्छे नहीं है, वेट एंड वॉच कीजिए, होल्ड कीजिए। अगर आप लॉन्ग टर्म के नज़र नज़रिए से आप यहाँ पर बने हुए हैं तो आप एवरेज कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म के हिसाब से थोड़ा वेट एंड वॉच कीजिए और लॉन्ग टर्म के लिए बने रहिए। कंपनी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, फंडामेंटल्स कंपनी के काफ़ी अच्छे हैं। बाकी आपका क्या सोचना है, मानना है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.